Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Jaya Prakash Narayan and total revolution के बारे में। Jaya Prakash Narayan एक बहुत बड़ा नाम और दूसरी चीज Total Revolution. तो आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स जो हैं Total Revolution समझने के लिए इस वीडियो पे आए हैं। So believe me, I will do justice with this. ठीक है, मैं आपको ये Total Revolution वाला टॉपिक भी बहुत अच्छी तरह से समझाऊंगा। अब अगर हम class 12th के स्टूडेंट से बात करें, उन चीजों को कनेक्ट करें, तो पिछले वीडियो तक जो बुक में एक एक टॉपिक लिखे आपने सारे टॉपिक पढ़ लिए। अब जो एडिशनल टॉपिक है, मतलब सीबीएसई क्या कर रहा है, अपने सर्कुलर में कुछ टॉपिक्स को ऐड कर दे रहा है। ठीक है, तो जो सिलेबस रहता है तो बुक का तो है ही है, उसी के साथ साथ कुछ टॉपिक ऐड होके आ रहे हैं। अब यहां पे एक डिस्क्लेमर देता हूं मैं कि जो टॉपिक ऐड हो रहे हैं, एडिशनल टॉपिक्स हैं, तो टर्म वन एग्जाम में आपने इस चीज को देखा है, ठीक है, आ, कि एडिशनल टॉपिक से क्वेश्चन आए हैं, तो यहां पे भी हम मान के चलेंगे कि एडिशनल टॉपिक्स को हल्के में नहीं लेना है, सीरियसली पढ़ना है, बहुत अच्छी तरह से, बेहतरीन तरह से पढ़ना है। तो अगर हम बात करते हैं Jaya Prakash Narayan and Total Revolution इस पार्ट की, तो इसमें यह बताया गया है कि जिस तरह से डेमोक्रेसी रिवाइव हुई है सेवेंटीज वाले पीरियड में, नाइनटीन सेवेंटीज वाले पीरियड में, तो उसमें कहीं ना कहीं Jaya Prakash Narayan का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। jp movement जो है, आपने Bihar movement, Gujarat movement, railways, railway workers strike, इन सारी चीजों के बारे में मैंने आपको चैप्टर में पीछे बताया है। तो उन सारी चीजों को यहां पे फिर से रिकॉल करना, सिर्फ, अ, टॉपिक को मत पढ़ना, सेक्लूजन में मत पढ़ना, किसी काम का नहीं रहेगा जब तक कनेक्ट करके नहीं पढ़ोगे, कोई मतलब का नहीं है। ठीक है, तो कनेक्ट करके पढ़ना। तो Jaya Prakash Narayan, अ, का आपने नाम जो देखा, एक बहुत इंपॉर्टेंट, एक बहुत बड़ा नाम रहा। आप कह सकते हैं कि जो पहली बार नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनी थी, उसमें जनता गवर्नमेंट जो बनी थी, तो जनता का, अ, जे जो है वो Jaya Prakash Narayan से निकल के आया है। ठीक है, मतलब मैं बस कनेक्ट करवा रहा हूं कि Jaya Prakash Narayan का एक बहुत बड़ा रोल रहा है। ठीक है, अ, जो कह सकते हैं पहल, अ, कह सकते हैं इलेक्शन हुआ था 77 का, उसमें भी, और Jaya Prakash Narayan का, अ, वहां पे जो नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनाई, जनता गवर्नमेंट बनाई, उसमें क्लियर हुआ। Total Revolution क्या है, उनका आइडिया वो भी समझेंगे हम। तो Jaya Prakash Narayan is known for three contributions. ये तीन कंट्रीब्यूशंस क्या है? हिज फाइट अगेंस्ट करप्शन। ठीक है, तो जैसे आज अन्ना हजारे का नाम है ना, ऐसे कनेक्ट कर लो, उस तरह से क्या है, उस तरह से Jaya Prakash Narayan जी का नाम था उस समय पे। क्लियर हुआ, फाइन। फिर प्रिंसिपल ऑफ कम्युनिटेरियन सोशलिज्म। अब देखो सोशलिज्म आप समझते हैं, जानते हैं, आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा, फिर टेंथ में भी पढ़ा होगा, इलेवंथ में भी पढ़ा है, ट्वेल्थ में भी पढ़ा है, कहीं ना कहीं। ठीक है, तो अगर सोशलिज्म की बात करें हम, तो कम्युनिटेरियन सोशलिज्म लगा, कम्युनिटेरियन लगा आगे, वो भी समझाता हूं। Socialism is the idea whereby the resources should be controlled by the society. तो कह सकते हैं कि वो जो सोवियत का टिल्ट है थोड़ा सा, ठीक है, वो सोशलिज्म। और कम्युनिटेरियन लग जाना मतलब क्या है कि, अ, communitarianism is a philosophy against individualism. ठीक, तो जो एटमिस्टिक व्यू होता है ना सोसाइटी का, एटमिस्टिक मतलब क्या है कि जो, अ, लिबरलिज्म वगैरह है, तो उसमें क्या है, उसमें इंडिविजुअल्स को बहुत लिबर्टी दी जाती है, इंडिविजुअल्स पे बहुत फोकस किया जाता है। लेकिन जब आप कम्युनिटेरियनिज्म को पढ़ते हो कम्युनिटेरियन सोशलिज्म को पढ़ते हो तो यहाँ पे you are seeing individual as a part of society, ठीक है। तो यहाँ पे principle of communitarianism, communitarian socialism से क्या तात्पर्य है? देखो आप कम्युनिटेरियन सोशलिज्म को अगर समझाने बैठेंगे ना तो ये क्या है, ये ग्रेजुएशन लेवल पे आपको पूरा पूरा एक क्या देखेंगे, एक पेपर बन सकता है आपका, ठीक है। बाकी मैं आपको सिंपल लेमैन डेफिनेशन में समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि class 12th के हिसाब से आप ग्रास्प कर पाओ उस चीज को। तो कम्युनिटेरियन सोशलिज्म का मतलब यह है कि आप कम्युनिटी पे एम्फसाइज कर रहे हैं, इंडिविजुअल की आइडेंटिटी को, आइडेंटिटी को उतना ज्यादा एम्फसाइज नहीं किया जा रहा है, ठीक है। तो individual is made up of society, fine. तो सोसाइटल वैल्यूज जो है, फाइन, उस चीज पे क्या किया जाता है, फोकस किया जाता है। तो he is known for the three contributions. तो एक तो पहला इनकी जो इन्होंने लड़ाई लगी लड़ी करप्शन के अगेंस्ट में, दूसरी चीज क्या है, principle of communitarian socialism whereby he emphasized on the upbringing of society not of the individual. जब आप समाज की तरह आगे बढ़ोगे तो अपने आप एक इंडिविजुअल का, एक व्यक्ति का विकास होना तय है, ठीक है, उस चीज के लिए जाने जाते हैं। एंड थर्ड, थर्ड क्या है, चैंपियनिंग ऑफ Total Revolution, ठीक है। तो चैंपियनिंग Total Revolution मतलब क्या है कि जो संपूर्ण क्रांति का आइडिया दिया इन्होंने, ठीक है, वो क्या चीज है। तो जैसे अभी तक आपने जितना चैप्टर में पढ़ा है, तो चैप्टर में जो आपने पढ़ा उससे कनेक्ट करने की कोशिश करना आप कि चैप्टर में इन्होंने बिहार मूवमेंट और उसके साथ साथ गुजरात मूवमेंट जो है, तो जैसे नव नवनिर्माण समिति थी, फिर फिर क्या है छात्र संघर्ष समिति बिहार की जो थी, मैंने सारी चीजें आपको बताई है इसीलिए एक्स्ट्रा में। तो इन सारे मूवमेंट को देखते हुए क्या होता है, अब क्योंकि ये यंग लीडर्स थे, लालू प्रसाद यादव आज बुजुर्ग हैं, उस समय पर तो जवान थे ना, तो क्या है ये सारे जो लीडर्स थे, इन सारे लीडर्स को क्या चाहिए था, एक गाइडेंस चाहिए थी, एक मार्गदर्शन चाहिए था, एक हाथ चाहिए था सिर पर, ठीक है। तो वो हाथ सिर पर Jaya Prakash Narayan ने रखा। Jaya Prakash Narayan क्योंकि एक पुराने नेता है, पुराने नेता इन द सेंस कि क्विट इंडिया मूवमेंट के टाइम पीरियड में जब ये यंग थे, 1942 के टाइम पे ये यंग थे, ठीक है, और अब ये जैसे देखोगे आप 74 के आसपास क्या होता है, ये बुजुर्ग हो जाते हैं। तो अब क्या है कि इन्होंने अपनी कह सकते हैं जवानी के दिन में जिस तरह से मूवमेंट्स को लीड किया था ना, तो अब क्या इनके पास एक्सपीरियंस था और इनके एक्सपीरियंस की जरूरत थी किसको, जो 1974 के टाइम पीरियड में इंदिरा गांधी के अगेंस्ट में जो प्रोटेस्ट चालू हो रहे थे, ठीक है, तो उसमें वही गुजरात मूवमेंट हो गया, बिहार मूवमेंट हो गया, तो वहां के लीडर्स को, वहां के लीडर्स को इनका साथ चाहिए था, तो इन्होंने अपना साथ दिया, ठीक है, एक बड़े नेता की तरह कह सकते हैं ना, बोलते हैं कि एक क्या है वेटरन सोल्जर की तरह इन्होंने क्या किया, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। क्लियर हुआ? तो Jai Prakash Narayan was the first leader in the post independence India who undertook tirade against, tirade, tirade against मतलब क्या, एक बहुत जोरदार आवाज से uh, जिम्मा उठा लेना, ठीक है, tirade against corruption through the participation of youth particularly in Gujarat and Bihar. आगे समझ में? तो वो जो मेन चीज ये थी कि 1974 आते आते गवर्नमेंट जिस तरह से Congress government under the Indira Gandhi जो थोड़ी सी कह सकते हैं बहुत ज्यादा क्या होती जा रही थी, स्ट्रिक्ट होते जा रही थी, अनचेकेबल टाइप से होते चले जा रही थी, तो उस पर लगाम लगाने के लिए जिम्मा पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया में, पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया में जो एक बड़ा मूवमेंट उठता है यूथ का, ठीक है, करप्शन के अगेंस्ट, उसको लीड किया Jaya Prakash Narayan ने। क्लियर हुआ? अब Total Revolution संपूर्ण क्रांति की, क्रांति की जो बात की जा रही है, तो वो सिर्फ पॉलिटिकल चेंज नहीं चाह रहे थे और फाइन, Total Revolution इसीलिए अलग से यहां पढ़ाया जा रहा है आपको, क्योंकि आपने क्या है politics in India since independence जो पढ़ रहे हो, तो उसमें आपने The Crisis Of Democratic Order में ये देख लिया कि किस तरह से पॉलिटिकल डेवलपमेंट हो रहा था, किसकी सरकार बन रही थी, गिर रही थी, किस सरकार का क्या हो रहा था। लेकिन ये जो सरकार को बदलने की बात कर रहे हैं, मतलब इन्होंने नारा दिया था सिंहासन छोड़ो कि जनता आती है, ठीक, तो सिंहासन छोड़ना तो एक पार्ट था उस रेवोल्यूशन का। Total Revolution क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि पॉलिटिकल चेंज तो लाना ही है, साथ ही साथ क्या है, सोसाइटल लेवल पे, ठीक है, सोसाइटी का कम्युनिटेरियन सोशलिज्म में विश्वास रखते हैं, इसका मतलब क्या है कि सोसाइटल लेवल पे भी चेंज की बात करी इन्होंने। क्लियर हुआ? तो Total Revolution का जो आइडिया है वो ये है कि in the every sphere of life there should be a change, there should be a revolution. This was the idea given by Jaya Prakash Narayan, ठीक है, as Total Revolution. Clear हुआ? चलो, तो his principle of communitarian socialism views India as a society of communities encompassing three key layers, ठीक है, that are community, region, राष्ट्र, all combining together as an example of true federation. समझो जरा अच्छी तरह, अच्छी तरह से। He is known for communitarian socialism. Communitarian socialism मैंने आपको बताया कि कम्युनिटी is emphasized, ठीक है। तो उनका क्या मानना था कि इंडिया जो है ना, India, India as a society of communities encompassing three key layers. तो इंडिया में आपको तीन की लेयर्स देखने को मिलेगी, ठीक है। जो राष्ट्र बना है वो कैसे बना है, तो उसमें कम्युनिटी है, रीजन है और राष्ट्र है। कम्युनिटी मतलब क्या है कि एक समुदाय है, वो समुदाय कुछ भी हो सकता है। आपकी समाज के लोग जो है एक कम्युनिटी है, आपकी समाज के लोग आपके उस राज्य में क्या है, मतलब उस रीजन में, जैसे फॉर एग्जांपल क्या हो रहा है कि मध्य प्रदेश है, तो मध्य प्रदेश में मान लो कि कहीं पे किसी एक कम्युनिटी के लोग रह रहे हैं, तो जो कम्युनिटी के लोग रह रहे हैं वो क्या बन गया, कम्युनिटी बन गया। अब वो कम्युनिटी इस पूरे रीजन में डोमिनेंट है तो वो पूरा का पूरा रीजन बन गया। और वही रीजन, जैसे एक रीजन है तो दूसरा रीजन राजस्थान है, राजस्थान में कोई कम्युनिटी डोमिनेट कर रही है, उत्तर प्रदेश में कोई कम्युनिटी डोमिनेट कर रही है, ठीक है, वो उस रीजन की कम्युनिटी है। तो ऐसे सारे रीजन मिलकर राष्ट्र बनते हैं, और जब राष्ट्र बनता है पूरा तो ये आपको क्या देखने को मिलता है, कंट्री देखने को मिलता है, ठीक। तो जो वो बात करते हैं कम्युनिटेरियन सोशलिज्म की, तो उसमें आपको क्या देखने को मिलेगा कि कम्युनिटी, रीजन और राष्ट्र, ये सारे फैक्टर्स, ये सारी लेयर्स, सबसे नीचे कम्युनिटी, फिर रीजन, फिर राष्ट्र, ठीक है। तो ये सारी लेयर्स मिलके क्या बनाती है, ट्रू फेडरेशन बनाती है। फाइन। तो इसका मजबूत होना क्या करता है, उनके कम्युनिटेरियन सोशलिज्म को दर्शाता है। So he was keenly interested on working on these layers, ठीक है, ज्यादा उनकी इच्छा थी कि इन लेयर्स पे काम किया जाए। समझ में आया? तो based on the above principles, तो जो उन्होंने आ, मतलब ट्रू फेडरेशन का अपना आइडिया बताया, तो उन प्रिंसिपल्स पे काम करते हुए, उन प्रिंसिपल्स पे काम करते हुए Jai Prakash Narayan advocated transformation of individual society, ठीक है, individual society and state through his call for total revolution. अब जब आपको दिख रहा है कि ट्रू फेडरेशन बना किससे है, कम्युनिटी से, कम्युनिटी कंसिस्ट ऑफ इंडिविजुअल्स, ठीक है, सोसाइटी एंड स्टेट। तो अब सोसाइटी मतलब क्या है, वो एक रीजन हो गया पूरा, स्टेट मतलब वो पूरा का पूरा राष्ट्र हो गया। तो अब जब आपको क्या करना है, ट्रांसफॉर्मेशन पूरे के पूरे फेडरेशन में लाना है, तो वो कैसे ला पाओगे, वो ला पाओगे जब आप इन लेवल पे काम करोगे, इंडिविजुअल लेवल पे, सोसाइटल लेवल पे और स्टेट मतलब पॉलिटिकल सिस्टम के लेवल पे जब काम करोगे, तब आप क्या कर पाओगे, चेंज ला पाओगे, एक Total Revolution ला पाओगे, एक संपूर्ण क्रांति ला पाओगे।
अब जरा यहाँ पे रुकते हैं हम और एक बार सारी चीजों को कनेक्ट कर लेते हैं। Jaya Prakash Narayan एक बहुत इंपॉर्टेंट, एक बहुत पॉपुलर और एक कह सकते हैं ना कि जिन्हें बोला जाता है ना हिस्ट्री में अपने इम्प्रिंट छोड़ के जाने वाले लीडर रहे हैं। क्लियर हुआ? अब क्या है, तो उन्होंने जब नाइनटीन सेवेंटीज का टाइम पीरियड था, कांग्रेस गवर्नमेंट जो थी तो वो एक्सेसेस कमिट कर रही थी, उस टाइम पीरियड में ही लेड दी यूथ मूवमेंट, ठीक है, जो पॉपुलर प्रोटेस्ट वगैरह थे जैसे गुजरात बिहार, उनको लीड किया। और लीड करने के साथ साथ उन्होंने देखा कि वो रीजनल प्रॉब्लम्स को तो उन्होंने वहां पे उन मूवमेंट्स ने, जैसे गुजरात मूवमेंट और बिहार मूवमेंट एक तरह का सक्सेस था, ठीक है, तो जब उन्होंने सक्सेस मिलती दिखी तो उन्होंने बोला कि अब पूरे नेशनल लेवल पे चेंज लाने की जरूरत है, करप्शन के अगेंस्ट में आवाज उठाने की जरूरत है, इंदिरा गांधी को अपनी जगह छोड़ना पड़ेगी, ये सारे मुद्दे उठाए। जंतर मंतर पहुंच गए थे वो, ठीक है, फिर उसके बाद क्या इमरजेंसी लग गई थी, पढ़ा है हमने चैप्टर में। तो उस तरह से क्या है, उस तरह से उन्होंने इस चीज की बात करी और इस पूरे आइडिया को, इस पूरे इवेंट को उन्होंने अपनी Total Revolution का पार्ट बनाया। Total Revolution क्या है? तो Total Revolution ये है कि जो पूरा का पूरा फेडरेशन है, ठीक है, which is based on the three layers. Three layers में क्या क्या जाएगा आपका, आपका कम्युनिटी आ जाएगा, आपका रीजन आ जाएगा, आपका राष्ट्र आ जाएगा। तो उसमें अगर आपको बदलाव लाना है तो you are required to focus on individual, society and state through this, through his call of total revolution. समझ में आ गया यहां तक? अब देखो क्या है, तो his call for total revolution sought to encompass moral, cultural, economic, political, educational and ecological transformation. वो Total Revolution टोटल क्यों है? क्योंकि जो Total Revolution की वो बात कर रहे हैं तो it is encompassing every sphere of the life. Moral मतलब आपको क्या है, मॉरल लेवल पे, कल्चरल लेवल पे, इकोनॉमिक लेवल पे, पॉलिटिकल लेवल पे, एजुकेशनल लेवल पे, इकोलॉजिकल लेवल पे, हर लेवल पे बदलाव की जरूरत है। क्योंकि आजादी को इतना समय हो गया था, जैसे आप देखोगे 25 साल हो गया था, लेकिन उसके बावजूद भी क्या है, करप्शन था, उसके बावजूद भी क्या है, इनएफिशिएंसी थी। तो उसके चलते उन्होंने बोला कि बदलाव एक बार रूट लेवल पे, ग्रास रूट लेवल पे बदलाव लाने की जरूरत है, हर स्फीयर में बदलाव लाने की जरूरत है, ठीक है। तो इस political transformation included the right to recall, ठीक है। अब वो जो पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं, देखो ट्रांसफॉर्मेशन पूरे लेवल पे लाना है, moral, cultural, economic, political, educational, ecological, हर लेवल पे ट्रांसफॉर्मेशन लाना है। लेकिन जो पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन की वो बात कर रहे हैं तो स्पेसिफिकली उसमें किस चीज की बात करी उन्होंने, right to recall. Right to recall मतलब क्या होता है कि ऐसा नहीं है नेता बन के एक बार प्राइम मिनिस्टर बन गए तो आप पांच साल तक अडिग रहोगे, मतलब आपको कोई हटा नहीं सकता है, ऐसा नहीं है। वो बोलते थे पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन ऐसा हो कि जनता जब चाहे वो उस प्राइम मिनिस्टर को वापस वहां से उतार सकती है अगर उन्हें ऐसा लगे तो। तो राइट टू रिकॉल का भी एक अधिकार हो, ठीक है, इस तरह की बात करते थे। The importance of village mohalla samiti in democratic politics, ठीक है, इंपॉर्टेंस ऑफ विलेज मोहल्ला समिति मतलब क्या होता है, तो विलेज मोहल्ला समिति से उनका यहां पे तात्पर्य यह है सीधा सा कि फॉर एग्जाम्पल आप बड़े लेवल पे बदलाव की बात कर रहे हैं, बड़े लेवल पे बदलाव लाने के लिए आपको बड़ी मशीनरी लगेगी, लेकिन आप क्या करते हैं, आप अगर छोटे लेवल से, मतलब देखो यहां पे गांधी आ, मतलब एक गांधीयन सोशलिज्म के फॉलोवर भी थे ये, तो गांधी जी का वो पर्सपेक्टिव भी दिख रहा है इन्हें क्या कि बॉटम टू टॉप अप्रोच रखी जाए, तो विलेज मोहल्ला समिति जो है उनका इन्वॉल्वमेंट हो डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में, ठीक है।
And his call for ऊपर के लोग, ठीक है, ऊपर के लोग से इनका क्या तात्पर्य है, अपर कास्ट की बात नहीं कर रहे, ऊपर के लोग मतलब ये कि सोसाइटी में वो लोग जो प्रतिष्ठित है, जिनकी इज्जत है, जिनकी एक इमेज है, ठीक है, जो साफ सुथरे लोग हैं, ऐसा समझ लो, ठीक है। तो एंड his call for ऊपर के लोग to join political struggle for a clean politics in the country. जब तक आप मतलब आप कीचड़ साफ करना चाहते हैं, कीचड़ से सबको समस्या है, लेकिन आपको क्या करना पड़ेगा, उस कीचड़ में उतरना पड़ेगा, ठीक है। तो वही बात की जा रही है कि जो लोग साफ सुथरे हैं, आप ये मत सोचो कि यार वो कीचड़ उधर कौन जाए, ठीक है, आपको उतरना पड़ेगा, ऊपर के लोगों को नीचे आना पड़ेगा, तभी हम क्या कर पाएंगे, समाज में बदलाव ला पाएंगे। इस तरह की विचारधारा रखी किसने, इस तरह का विचार था, इस तरह का कह सकते हैं थॉट था, under the ideology of total revolution, under the idea of total revolution, ठीक है। तो Total Revolution की जब बात करते हैं तो उन्होंने इन चीजों की बात करी है कि क्या होना, क्या करना होगा कि राइट टू रिकॉल दिया जाए, पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्म कैसे लाओगे आप, ऐसे ही ला पाओगे, विलेज मोहल्ला वगैरह को स्ट्रांग करो, ठीक है। जो लोग हैं कैपेबल हैं, जो बदलाव ला सकते हैं, उन्हें उतरना पड़ेगा, नीचे आना पड़ेगा और क्या करना पड़ेगा, पॉलिटिक्स को क्लीन करना पड़ेगा, ठीक है। The essence of transformation according to Jai Prakash Narayan revolves around man and this is the most important thing which you have to remember. क्या है कि Jaya Prakash Narayan जो ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं तो वो ट्रांसफॉर्मेशन का पूरा का पूरा idea is revolving around the man. उन्होंने कहा कि इंसान जो है ना, वो इंसान क्या होता है, इंसान जब तक बदलाव बदलाव की चाह सब रखते हैं, लेकिन उस बदलाव में उस इंसान को ही क्या करना पड़ेगा, सबसे रियल कैटलिस्ट बनना पड़ेगा। मतलब उसको बोलते हैं ना कि वो डोमिनो इफेक्ट स्टार्ट तो होगा चेंज का, लेकिन उसके लिए स्टार्ट किसको करना पड़ेगा, जो चेंज चाह रहा है, इंडिविजुअल, फाइन। तो the essence of transformation according to Jai Prakash Narayan revolves around the man, ठीक है। It is the man who is going to be the real catalyst for the change in India. अगर बदलाव आएगा तो जो बदलाव चाह रहे हैं उन्हें लाना पड़ेगा, फाइन। तो this was the idea of total revolution. मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया कि Total Revolution क्या है। मैं उम्मीद करता हूं आपको यह समझ में आया कि Jaya Prakash Narayan का आइडिया जो है Total Revolution को कहां से डिराइव होता है। अब सुनो मेरी बात, फैक्चुअल टाइप के क्वेश्चन क्या क्या आ सकते हैं उसमें कि वो तीन लेयर्स जो एक ट्रू फेडरेशन बनाती है Jaya Prakash Narayan के अकॉर्डिंग वो क्या है, ठीक है। फिर उसके बाद में पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन कैसे आ सकता है, तो उनके अकॉर्डिंग पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन की जैसे आप बात करोगे राइट टू रिकॉल इंपॉर्टेंट हो जाता है, विलेज मोहल्ला समिति वगैरह पे इंपॉर्टेंट एम्फेसिस दिया जाता है उनके द्वारा। मैन को वो एक क्या मानते हैं, एक सेंटरिस्ट पॉइंट मानते हैं, which is very important, which can play the role of real catalyst in changing the India, ठीक है। उसी के साथ साथ ही advocated the office of Lokpal against the corruption. ये मैंने अलग क्यों लगाया इस पॉइंट को बताता हूं। जैसे लोकपाल का ऑफिस, अन्ना हजारे के आंदोलन में आपने लोकपाल का ऑफिस के बारे में सुना होगा। लोकपाल का ऑफिस है क्या बेसिकली, तो मतलब आप एक ऑफिस ऐसा क्रिएट करो कि वो पर्सन इतना पावरफुल हो कि वो करप्शन के चार्जेस किसी भी इंस्टीट्यूट मतलब किसी भी पोजीशन के ऊपर हो, चाहे प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, किसी के ऊपर भी अगर करप्शन के चार्जेस हैं तो लोकपाल ऑफिस जो है वो क्या कर सके, इन्वेस्टिगेट कर सके। लोकपाल ऑफिस क्या कर सके उस चीज को आ, कह सकते हैं इंट्रोगेट कर सके कि हाँ करप्शन के चार्जेस हैं तो इस इंसान को पकड़ा जा सकता है। तो ये लोकपाल के ऑफिस की डिमांड Jaya Prakash Narayan ने पहले उठाई थी, ठीक है। तो आज जैसे अगर आप देखोगे अन्ना हजारे की मूवमेंट के बाद में लोकपाल ऑफिस, लोकपाल का ऑफिस तो आ गया है, एक बड़ा मूवमेंट जब उन्होंने भी खड़ा किया था, लेकिन उसके बावजूद भी क्या है वो उतना मजबूत नहीं है। मजबूत क्यों नहीं है? तो आपने देखा है कि प्रैक्टिकली क्या है कि बहुत सारे अमेंडमेंट्स और इन सारी चीज़ों के चलते लोकपाल के ऑफिस को कमजोर बना दिया, एक स्टैब्लिश्ड ऑर्गेनाइजेशन के रूप में नहीं निकल के आ पाया। I hope जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं आप लोग इस चीज़ को कनेक्ट कर पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं कि क्या बात यहाँ पे की जा रही है। क्लियर हुआ? So this was the all about Jaya Prakash Narayan and total revolution. I hope you enjoyed it. आपको चीजें समझ में आई है, बेहतरीन तरह से समझ में आई है। मैं नेक्स्ट वीडियो में और भी जो एडिशनल टॉपिक्स हैं हमारे, तो जैसे राम मनोहर लोहिया, ठीक है, उनके बाद में दीन दीनदयाल उपाध्याय, तो सारे एक एक करके एडिशनल टॉपिक्स को हम पढ़ लेंगे। क्लियर हुआ? Magnet brains पर क्लास 12th से, किंडरगार्टन से क्लास 12th तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं। सारे सब्जेक्ट्स के वीडियो लेक्चर्स आपको बहुत आसानी से यूट्यूब चैनल पर, साथ ही साथ हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnet brains dot com पर भी मिल जाएंगे। करना आपको सिंपल सी चीज़ ये है कि magnet brains dot com search करना है, गूगल पर आपके सामने एक वेबसाइट आएगी, उस पर क्लिक करना है। तो क्लिक करते से कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। आप जिस भी क्लास में अपनी क्लास को सेलेक्ट कर लीजिए, क्लास सेलेक्ट करते से आपके सामने सारे सब्जेक्ट्स आ जाएंगे उस क्लास के। आपको जो सब्जेक्ट पढ़ना है उस सब्जेक्ट को सेलेक्ट कीजिए। सब्जेक्ट के साथ में ही आपको क्या मिल जाएंगे, चैप्टर, टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ मिल जाएगा। आराम से घर बैठे सिलेबस कंप्लीट कीजिए, अपने क्लासमेट्स को और जूनियर्स को जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.